नमस्कार, मैं हूं टीना और जननायक में आप सबका स्वागत है। कोटा लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला के संसदीय क्षेत्र कोटा को शिक्षा नगरी के नाम से पहचाना जाता है। कोटा छह विधानसभा सीटों का जिला है, जिसमें हाल ही में तीन सीटों पर bjp का वर्चस्व कायम है, तो वहीं तीन सीटों पर कांग्रेस का राज है। प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में कुछ जातीय समीकरण भी है, जिनके आधार पर हर बार यहां सत्ता में कई सीटों पर परिवर्तन भी देखा गया है। कोटा की तीन विधानसभा सीटों पर लगभग 20 सालों से भारतीय जनता पार्टी का कब्जा रहा है, लेकिन तीन सीटों पर हाल ही में कांग्रेस है। इन सीटों पर हर बार परिवर्तन देखा गया है। पूरे कोटा जिले का अगर समीकरण देखा जाए तो कोटा के ओम बिरला सांसद है और वहीं से छह की छह सीटों पर दोनों ही पार्टियों की सीधी टक्कर है। हालांकि कुछ टिकट वितरण पर भी राजनीति और जातीय समीकरण डिपेंड करेगा, लेकिन कुछ मुद्दे भी हैं जिनके नाम से इस बार कोटा में चुनाव लड़ा जाएगा। जहां एक तरफ कोटा चमचमाता नजर आता है, तो वहीं कोटा के ग्रामीण क्षेत्र पर नजर डालते हैं तो वहां अवैध खनन और सड़कों के अभाव में बेरोजगारी और चंबल नदी होने के बावजूद पानी का संकट कोटा के लोगों को झेलना पड़ रहा है। हालांकि काफी हद तक पहले से ज्यादा कोटा का विकास हुआ है, लेकिन कोटा के ग्रामीण इलाके आज भी कई सुविधाओं से वंचित है और उन्हें सुविधाओं के और मुद्दों के आधार पर इस बार कोटा में विधानसभा के चुनाव लड़े जाएंगे। कोटा में कुछ कंपनियों के आने के बाद एक मुख्य रूप से कैडियल कंपनी के आते ही विद्युत का संकट भी पैदा हो गया है। पेयजल भी कोटा की एक बड़ी समस्या में शामिल है। हालांकि चंबल दीवार पेंट का काम shanti dhariwal ने कराया, लेकिन भारतीय जनता पार्टी और लोगों का आरोप है कि वह पूरा विकास कोटा उत्तर में ही हुआ है। जितना पूरे कोटा जिले का विकास के लिए पैसा था, shanti dhariwal ने वह पूरा पैसा कोटा उत्तर के विकास कार्य में लगाया है। ऐसे में पांच विधानसभा क्षेत्र पूरी तरह से विकास से वंचित है। पीने के पानी के अभाव में कोटा दक्षिण प्यास से मर रहा है, लेकिन shanti dhariwal के होते हुए और udh मंत्री होने के बावजूद वहां पर लोगों की पानी की समस्या का निदान नहीं हो पा रहा है। कोटा की छह के छह विधानसभा सीटों पर अलग-अलग सीट और कैंडिडेट के बारे में हम आपको विस्तार से बताने जा रहे हैं। उसमें सबसे पहले हम कोटा उत्तर से शुरू करते हैं। कोटा उत्तर में हाल ही में सरकार में udh मंत्री shanti dhariwal काबिज है, लेकिन उनसे पहले यहां पर भारतीय जनता पार्टी के prahlad gunjal जीत कर आए थे। यहां पर हर बार एक बार कांग्रेस और एक बार bjp का शासन चला आ रहा है। इस बार shanti dhariwal ने कोटा को काफी सौगातें दी है और अब चुनाव के नजदीक आते ही उनका डोर टू डोर संपर्क का प्लान भी जारी है।
लेकिन यहाँ हर बार सत्ता परिवर्तन होता है। इस बार अगर bjp की ओर से prahlad gunjal को टिकट दिया जाता है तो prahlad gunjal shanti dhariwal को कड़ी चुनौती देंगे। तो क्या इस बार कांग्रेस फिर से अपनी जगह बना पाएगी? आप किसे चुनना चाहते हैं यह हमें कमेंट कर कर जरूर बताएं। तो आप मेरे साथ देख रहे हैं जननायक, देखते रहिए जननायक और पढ़ते रहिए जननायक। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें, ताकि आने वाली हर खबर आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। नमस्कार।